एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल azmi jobs update पे। अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए डेली जॉब के रिलेटेड अपडेट पाने के लिए।
दोस्तों फिर से हाजिर हूँ आप लोगों के लिए कुछ नई रिक्वायरमेंट के साथ। तो जो पहली रिक्वायरमेंट आज की है दोस्तों वो सऊदी अरब के लिए a reputed company in Riyadh Saudi Arabia. Riyadh के लिए रिक्वायरमेंट है दोस्तों। क्लाइंट इंटरव्यू जो इसका तेरह फरवरी को होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे एड्रेस भी दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं मुंबई का। और इसमें जो रिक्वायरमेंट है, इसमें जो है डंपर ट्रक ड्राइवर चाहिए दोस्तों, एल्यूमिनियम टेक्नीशियन चाहिए, trailer driver Saudi valid licence होना चाहिए, आरसीसी स्टील फिक्सर चाहिए, know the blueprint design and shuttering carpenter चाहिए, एक्सकावेटर ऑपरेटर चाहिए, पोकलैन ऑपरेटर चाहिए, AutoCAD draughtsman and document controller चाहिए। उसके बाद राइट साइड में आप लोग देख सकते हैं बुलडोजर ऑपरेटर चाहिए एंड स्काफ फोल्डर चाहिए, सिविल इंजीनियर चाहिए। एज लिमिट जो है twenty five to thirty five year, ठीक है। और Kerala Kolkata person person not accepted, ठीक है। केरला और कोलकाता से अगर बिलोंग करते हैं तो आप लोग अप्लाई नहीं करें, ठीक है। Only Saudi Gulf return candidate can apply. यहाँ पे देख सकते हैं इनकी मेल आईडी लिखी हुई है, कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप लोग इनसे फटाफट दोस्तों कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और नीचे ऑफिस का एड्रेस भी दिया हुआ है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो बढ़ते हैं अगली रिक्वायरमेंट की तरफ। अगली रिक्वायरमेंट जो है दोस्तों ये अबू धाबी के लिए है। ये जो है ये भी जो है अर्जेंट रिक्वायरमेंट है for a reputed company in Abu Dhabi. Client interview जो दोस्तों इसका मुंबई में चौदह फरवरी को होने वाला है। इसका जो है इलेक्ट्रिकल चार्ज हैंड इसमें चाहिए एंड डक्टिंग चार्ज हैंड चाहिए, डक्ट फिटर चाहिए, इलेक्ट्रीशियन चाहिए, एसी टेक्नीशियन चाहिए, चिलर टेक्नीशियन चाहिए, इलेक्ट्रिकल फोरमैन चाहिए, इंसुलेटर चाहिए, पाइप फिटर चाहिए, प्लम्बर चाहिए, पाइप वेल्डर चाहिए and H D P E welder चाहिए, ठीक है। Must three to four year G C C experience होना चाहिए, must have I T I certificate, passport, E C R E C R E C R दोनों चलेगा। एज लिमिट जो है थर्टी फाइव लास्ट है, ठीक है। और बाकी इनकी मेल आईडी वगैरह एड्रेस वगैरह अप्लाई करने के यहाँ पे डिटेल पूरा दिया हुआ है, आप लोग यहाँ से दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं, ऑफिस भी विजिट कर सकते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अगली रिक्वायरमेंट की तरफ। अगली जो रिक्वायरमेंट है दोस्तों ये यूरोप के लिए, ठीक है। बहुत से भाई लोग को यूरोप के लिए यूरोप के, के लिए इंटरेस्टेड हैं तो उनके लिए रिक्वायरमेंट है। और ये जो है फाइन डाइनिंग रेस्टोरेंट जॉब, ठीक है, रेस्टोरेंट के लिए रिक्वायरमेंट है दोस्तों। और इसमें जो है इटालियन शेफ चाहिए, बटलर चाहिए, वेटर एंड बरिस्टा सर्वर चाहिए, रेस्टोरेंट स्टीवर्ड चाहिए एंड रेस्टोरेंट होस्ट होस्टेस चाहिए, ठीक। फूड प्रोवाइडेड जो है दोस्तों कंपनी आपको फूड प्रोवाइड करेगी, ट्रांसपोर्टेशन जो है वो भी कंपनी प्रोवाइड करेगी, अकोमोडेशन भी कंपनी प्रोवाइड करेगी। Candidate must have good English skill, ठीक है, स्पीकिंग, रीडिंग एंड राइटिंग, क्योंकि दोस्तों आप यूरोप में काम करेंगे तो आपकी जो स्पीकिंग है वो अच्छी होनी चाहिए इंग्लिश की, और रीडिंग और राइटिंग भी आनी चाहिए, ठीक है। और नीचे देख सकते हैं इनकी वेबसाइट भी लिखी हुई है, आप लोग यहाँ वेबसाइट पे भी इनकी विजिट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो बढ़ते हैं इसी के साथ अगली रिक्वायरमेंट की तरफ।
अगली जो रिक्वायरमेंट दोस्तों ये ओमान के लिए, ठीक है, ओमान के लिए भी ये जो अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसमें देख लेते हैं opportunities abroad Oman, urgently requirement है ये for a leading company. Vacancy जो है वो दोस्तों लार्ज नंबर में और कॉन्टैक्ट जो है इमीडिएटली आप कर सकते हैं। फॉर इंटरव्यू डिटेल जो है please contact our nearest branch office, इनकी जो है कई जगह पे ऑफिस है, ठीक है। और इसमें जो दोस्तों हैवी इक्विपमेंट मैकेनिक चाहिए एंड इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन चाहिए वाटर पंपिंग स्टेशन मेंटेनेंस के लिए, मैकेनिकल टेक्नीशियन चाहिए वाटर पंपिंग स्टेशन मेंटेनेंस के लिए, ऑटो इलेक्ट्रीशियन चाहिए एंड असिस्टेंट मैकेनिक चाहिए। फ्री फूड है, अकोमोडेशन है, ट्रांसपोर्टेशन है, मेडिकल है, सब कुछ जो है आपको कंपनी प्रोवाइड करेगी, ठीक है। और email your resume and document, यहाँ पे देख सकते हैं इनकी मेल आईडी मेंशन है Trehan jobs twenty twenty at the rate Gmail dot com, ठीक। त्रेहान इंटरनेशनल कंसल्टेंट इंजीनियरिंग प्राइवेट, इनका जो ऑफिस का नाम है दोस्तों त्रेहान इंटरनेशनल कंसल्टेंट, उनकी जो ब्रांचेज है मुंबई गोरखपुर में, जैसा कि ऊपर लिखा हुआ है कि आप नियरेस्ट ब्रांच पे विजिट कर सकते हैं, ठीक है। अप्लाई करने के लिए आप अगर यूपी से तो गोरखपुर विजिट कर सकते हैं, अदरवाइज महाराष्ट्र है तो मुंबई जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं इनका एड्रेस भी दिया हुआ है और इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया हुआ है, ठीक है। तो आप लोग अपने हिसाब से दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं इसी के साथ अगली रिक्वायरमेंट की तरफ। अगली जो रिक्वायरमेंट है दोस्तों ये फ्री रिक्वायरमेंट है कतर के लिए, ठीक है, अच्छी अपॉर्चुनिटी है। ये जो है offshore marine industrial engineering company है और offshore marine industrial engineering company के लिए रिक्वायरमेंट है। फ्री फूड है दोस्तों, अकोमोडेशन है, ट्रांसपोर्टेशन है, प्लांट मेंटेनेंस डिवीजन के लिए जो रिक्वायरमेंट है, मेंटेनेंस सुपरवाइजर चाहिए, सुपरवाइजन फॉर टेक्नीशियन ऑपरेशन और प्रोडक्शन, ठीक है। उसके बाद जो है मेंटेनेंस टेक्नीशियन चाहिए, ये भी जो है technical support for maintenance, pipe fitter चाहिए, dismantle, repair, fabricate, test, install pipe, electrician चाहिए, install, repair, maintenance, electrician, plant requirement and AC technician चाहिए, install, repair, maintenance H V A C system के लिए, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे इनकी पूरी डिटेल मेंशन है, तो आप लोग यहाँ से फटाफट अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह सब कुछ यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। तो बढ़ते हैं इसी के साथ अगली रिक्वायरमेंट की तरफ। अगली जो रिक्वायरमेंट है दोस्तों ये दुबई के लिए रिक्वायरमेंट है, ठीक है। इसका जो क्लाइंट इंटरव्यू 17 फरवरी को होने वाला है, ठीक है। और इंटरव्यू एड्रेस जो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है Anup test R eighty eighty four M I D C Rebel Navi Mumbai, date timing 17 February nine A M onward, नौ बजे से दो है इनका इंटरव्यू दोस्तों स्टार्ट होगा, ठीक है। और ship repair ship building company है, इसमें जो है स्ट्रक्चरल फैब्रिकेटर चाहिए, cutting, gouging and bevelling grinding के लिए। उसके बाद जो है पाइप फैब्रिकेटर्स चाहिए, cutting, gouging बेवलिंग ग्राइंडिंग के लिए and M I G A R C welder चाहिए, F C A W plus S M W three G four G और T I G A R C welder चाहिए, G T A W plus S M A W six G, M I G T I G welder चाहिए, F C A W plus G T A W three G four G six G, ठीक है। Suitable candidate to share C V with relevant document, ठीक है। मस्ट हैव जो है दोस्तों दो से पाँच साल का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे इनकी मेल आईडी देख सकते हैं, इनको मेल कर सकते हैं और दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नीचे ऑफिस का एड्रेस दोस्तों दिया हुआ है, ऑफिस भी विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगली रिक्वायरमेंट की तरफ। अगली जो रिक्वायरमेंट है दोस्तों वो सऊदी अरब के लिए, ठीक है। ये जो है urgently required for civil contracting company Saudi Arabia, ठीक है। इसमें जो है प्रोजेक्ट मैनेजर चाहिए, सिविल कंस्ट्रक्शन मैनेजर चाहिए, सिविल क्वांटिटी सर्वेवर चाहिए, सिविल प्रोजेक्ट इंजीनियर सिविल चाहिए, प्रोजेक्ट लीडर सिविल चाहिए, Q A Q C inspector civil चाहिए, Q A Q C supervisor civil चाहिए, store keeper handle civil project चाहिए और site manager sorry site engineer civil engineer civil चाहिए और सुपरिंटेंडेंट सिविल चाहिए, सुपरवाइजर सिविल चाहिए एंड प्लानिंग इंजीनियर चाहिए, लैंड सर्वेवर सिविल चाहिए एंड साइट एडमिन सिविल चाहिए, प्रोक्योरमेंट इंजीनियर सिविल चाहिए, ठीक है। सभी जो है सिविल के कैटेगरी की रिक्वायरमेंट है और salary will be negotiable during online interview. अब दोस्तों जब आपका इंटरव्यू होगा उसी टाइम सैलरी की बात करेंगे, आपके एक्सपीरियंस के ऊपर भी सैलरी आपको मिल सकती है, ठीक है। तो अगर परफॉर्म अच्छा रहेगा आपका इंटरव्यू में तो आप निगोशिएट करवा सकते हैं वहाँ पे अप डाउन, ठीक है। और interested candidate kindly share your CV along with document educational experience certificate to this mail ID. यहाँ पे देख सकते हैं तीन मेल आईडी लिखी हुई है, यहाँ पे आप अपना डॉक्यूमेंट वगैरह ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी जो है दोस्तों नीचे इनका जो है कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर लिखा हुआ है। अगर आपको कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिलता है तो आप लोग इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कि मैंने डॉक्यूमेंट ड्रॉप किया है, कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला है, ठीक है दोस्तों। व्हाट्सएप नंबर भी, व्हाट्सएप नंबर पे भी आप अपना डॉक्यूमेंट वगैरह मेल कर सकते हैं, सॉरी व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक। तो दोस्तों आज के लिए यही रिक्वायरमेंट थी। उम्मीद करता हूँ कि रिक्वायरमेंट पसंद आई। अगर पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर मिलते हैं किसी अगली अपडेट के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया।